सब्सक्राइब कीजिए Real Factors चैनल को और बेल आइकन को दबाए हमारे लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए चास साल पहले आजीविका की तलाश में भूपा आए थे परिवार लेहीं बस गया था नीशु के पिता नंगल बहादर भूपा में जंता इंटर कॉलेज में चतुर्थ श्रीनी पद पर कार्या करने लगे थे परिवार जंता इंटर कॉलेज के परिसर में आवास में ही रह रहा था नीशु का जन मधुपा में ही हुआ और वह पांच वर्ष की अयू से ही फुटबॉल की ओर आकरशित होने लगा था परिवार में भी निर्थंता और अभाव के बावजुद उसका साथ दिया करीब 9 साल पहले 2009 में मीशु यहां से चंडिगर फुटबॉल अकैडमी में चला गया वहां से फुटबॉल करिया की शुरुआत करने वाले मीशु कुमार ने 2010 में चंडिगर अकैडमी की ओर से पर हली बार कप्तान के रोप में इटली में विदेशी दौरा किया इसके बाद मीशु में भारत की अंडर 15 वर अंडर 16 टीम का सदस्य रहकर विशु के अनिक देशों का दौरा किया जिनने इंडोमीशिया, मलेशिया, थाइलेंड, जापान, विरोप, खाडिवर रशियन देशों में भी फुटबॉल खेली है पिछले वर्ष 2017 में मीशु का चैन राश्ट्रियो टीम में हुआ है अब वह अपने खेल के बल पर देश की राश्ट्रियो फुटबॉल टीम का हिस्सा है नीशु भारतियो टीम में डिफेंडर के रेट में खेलते हैं तथा राइट बैक वर लेफ बैक पर पहुँचकर अपनी लोगिता सिधा करते हैं नीशु कुमार बताते हैं कि राश्ट्रियो टीम के कोच स्टीफन कॉंस्टिंटाइन से वह काफी कुछ सीख रहे हैं इसके अलावा अपने बैंगलो का प्लब के कोच कॉंस जो स्पेंग के हैं उनसे भी काफी कुछ सीखने को मिल रहा है निर्धंदा और अभाव के बीच राश्ट्रिय स्तर पर फुट्बाल में अपनी करिया को बनाने वाले नीशु कुमार पर शेत्रवासियों को गर्व है शीकर सुधरेगी भारत की रैंकिंगे भी भोटा में ही अपने परिवार के पास आए नीशु कुमार को उम्मीद है की भारत में भीफा तबोल का जुमिन फ्रिकेट की तरह ही होगा और भविश्य में भारत की रैंकिन में सुधार होगा और भारतिय फुटबोल टीम भी फीफा बाल्टकप में मुख्य ड्रॉमें शामिल होगी भोटा में फुटबोल का ख्रेज बरानीशु कुमार के आवास के सामने स्थित प्राउंग पर उसके गुरु कुलदी प्राठी और बंसी वर विशाल शर्मा गाउं के दर्जे में बच्चों का फुटबोल का प्रशिक्षन दे रहे हैं बंसी को आशा है कि निशु की भाती क्षेत्र के अन्मे बच्चे भी फुटबोल में क्षेत्र का नाम रोशन करेंगे तथा फुटबोल में देश के दिन बहुरेंगे बारिश में टपक रहा राष्ट्रिय फुटबोलर का घर निशु के पिछले माही मिधन हुआ है वह यहां आया हुआ है देश की राष्ट्रिय फुट्बॉल टीम का हिस्सा होने के बावजूब अभी निर्थंता में उनका पीछा नहीं छोड़ा है उसका परिवार टीम शेगव काफी पुरानी मकाम में रहेकर जीवन व्यतीत कर रहा है मासिता देवी वह बहिन मनिशा परिवार में हैं बारिश के कारण मेशू के मकाम की छट तपक रही है